नमस्कार गुट्टिकी पोठली यूट्टूब में आपका देख स्वाकत हैं आज मैं आपके लिए एक लीडी सौक का यह और वीडियो लेकर आहां हूं ch कर तो इसको बनाने के लिए इसको मैंने यहां से बनाना स्टार्ट किया है पहले इस हिससे को बनाया है इस हिस्से को बनाने के बाद फिर हमने नीचे का हिसा बनाया है उसके बाद ये हिस्सा हमने सारा कंबाइन बनाया है अक्सर हम बूट बनाते हैं हमें लोग लिखते हैं कि हमारा बूट जो है एडी से गिर रहा है ये वाला बूट आपका एडी से नहीं गिरेगा, और ये मैंने 5 और 6 नमबर के लिए बनाया है, इसकी जितनी एंकल की ये चीज हमारी छोटी होगी, और ये चीज बड़ी होगी, उतना एडी से गिरेगा, जितनी ये चीज बड़ी होगी, और ये चीज छोटी होगी, उतना ह 5 युख लिए बनाया है, आज, कल मल्टी कलर की वूर ऐल के रिवाज है, आप तो क मैं पर बनकर को अनुख कर टो टोल रोगने पचास घ्राम के पिलसे, है तो टोटल वो लगबग 45 ग्राम के आसपास लगी है तो आएए अब हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं यहां पर एक सोक्स मैंने पूरी बना रखी है एक सोक्स में आपके सामने बना रही हूं सोक्स बनाने के लिए मैंने यहां पर दस फंदे लिए हैं 2, 4, 6, 8, 10, फंदे आपको बिल्कुल नार्मन डालने हैं, जैसे भी आपको फंदे डालने आते हों, आप 10 फंदे डालने, और बनाने के लिए मैं 11 नंबर की स्थाय का इस्तिमाल करने हैं, इसी के साथ हमारा जो सेंटर का डिजाइन है, ये वाला डिजाइन, ये 4 फंदो का है शुरू से आखिर तक ये डिजाइन मेरा 4 फंदो का डलनेगा, और जो हम फंदे बढ़ाएंगे, वो हमारे इस तरफ आते चले जाएंगे, इधर और इस तरफ पहली पार पहला फंदा हम बुन कर बनाएंगे, और इसके बाद पहला फंदा हम हमेशा ही स्किप्ट करेंगे पहले हम अपने इन तीन फंदो पर डिजाइन बनाएंगे, एक सीथा, एक उल्टा, एक सीथा और यहाँ पर हम एक मार्कर लगा लेंगे, इसके बाद चार फंदे हम बिलकुँ सीथे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, और एक मार्कर हम फिर से लगा लेंगे, इसी के साथ फिर से एक फंदा सीथा, एक उल्टा, एक सीथा, एक सीथा, एक उल्टा, और एक सीथा, फंदा बनाने के साथ हम रॉंग साइट से बनाएंगे, यहाँ पर मैंने अपनी सीथी साइट से रो नमबर एक कम्प्लीट कर ली है, हमारा यह जो डिजाइन है, चार फंदों का डिजाइन है और सिक्स रो में जाकर कम्प्लीट हो जाएगा, रॉंग साइट रो नमबर दो, तीन फंदे कर पहले हम डिजाइन मनाएंगे, एक उल्टा, पहला फंदा हमें बिना बुने उतारना है, एक उल्टा, एक सीथा, एक उल्टा, रॉंग साइट से ये वाले चार फंदे हमीशा ही उल्टे बनेंगे, मारकर अपनी स्लाइप पर लेकर, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर से मारकर अपनी स्लाइब पर ले लेगे और एक उल्टा, एक सीथा और एक उल्टा सीथी साइड से रूम नमबर तेन बना रहे हूं पहला फंदा बिना सीथा उतारेंगे एक सीथा, एक उल्टा सोरेंगे और एक सीथा बनाने के साथ यहाँ पर हम एक अपने फंदे को बढ़ा लेगे मारकर अपनी स्लाइब पर ले लेंगे और चार फंदे हम सीथे बनाएंगे सीथी साइड से यह रो नमबर तीन है चार फंदे सीथे, एक, दो, तीन, चार अब हमको इस साइड फंदा बढ़ाना है फंदा बढ़ाने के लिए पहले मारकर हम अपनी स्लाइब के उपर लेंगे फिर यहाँ पर एक फंदे को हम बढ़ा लेंगे एक फंदे को बढ़ाने के बाद अपने निचे वाले बॉर्डर को देखते हुए हम बनाएंगे एक सीथा, एक उल्टा, एक सीथा एक सीथा, एक उल्टा, और एक सीथा सीथी साइड से रो नमबर तीन कम्प्रिट करें रॉंग साइड रो नमबर चार पहला फंदा बिना बुने उल्टा उतारेंगे एक उल्टा, एक सीथा, एक उल्टा और यह जो फंदा हमने पिछली रो में बढ़ाया था, इसे हम सीधा बना लेंगे धागा अपनी ओर करके, मारकर अपनी स्लाइप पर ले लेंगे और इन चार फंदो को कैसे बनाएंगे एक फंदा उटा बनाएंगे और एक चाली डालेंगे फिर से एक फंदा उल्टा और एक जाली डानेंगे एक फंदा उल्टा और एक जाली एक फंदा उल्टा यहाँ पर हमने चार फंदे उल्टे और तीन जाली बनाई है मारकर अपनी स्लाइपर लेकर अपने डिजाइन को देखेंगे उल्टा सीथा उल्टा सीथा ये वला पंदा हम सीधा बनाएंगे एक सीथा, एक उटा और एक सीथा, एक उटा इसके बाद सीथी साइट रो नमबर पाँच पहला पंदा बिना बुने सीथा उता रहिया एक सीथा, एक उटा, एक सीथा, एक उटा फंदा बनाने के साथ रागा दूसरी तरफ करके यहाँ पर हम एक फंदे को बढ़ा लेगे फंदा हमको हमेशा ही इन चार फंदों से एक तम पहले बढ़ाना है और इन चार फंदों के एक तम बाद सीथी साइट से बढ़ाना है पेटा था इनको अपनी स्लाई से उतार देंगे और इन फंदों को उल्टा उतारेंगे ऐसी यहाँ पर यह चार फंदे हो गए इसको हम कैसे बनाएंगे चार्ष फंदे फिर से अपनी स्लाइपर लेने के बाद सबसे पहले हम तीसरे फंदे को बुनेंगे इस तरह की से तीसरे फंदे को बुनेंगे और इन दो फंदों के उपर से इनको पठा दे अब हम फूर्थ फंदे को इसके उपर से लागते हुए और दोनों फंदों के उपर से लागते हुए इसे हम पटा दें और यहाँ पर हम इन दोनों फंदों को सिधा अबना लेंगे मारकर अपनी स्लाइपर लेकर एक हम यहाँ पर फिर से जाली बना लेंगे एक फंदा बढ़ा लेंगे और इस तरफ अपने डिजाइन को देखते हुए सीथा उटा सीथा उटा देखते हुए हम आगे अपने डिजाइन को बनाएंगे सीथी साइट से रो नमबर पांच कंप्लीट कर ली है रॉंग साइट से रो नमबर छे कैसे बनाएंगे पहला फंदा उल्टा बिना मुने एक उल्टा एक सीथा एक उल्टा एक सीथा और ये फंदा हमारा उल्टा बनाने के साथ मारकर अपनी स्लैपर लेकर चार फंदे उल्टे एक दो ती चार मारकर अपनी स्लैपर लेकर अपनी डिसाइन को देखते हुए उल्टा सीथा उल्टा सीथा उल्टा एक उल्टा एक सीथा एक उल्टा एक सीथा एक उल्टा बनाने के साथ एक बार हमने अपनी डिसाइन की six rows को complete कर लिया है यहाँ पर हमने अपनी डिसाइन की एक बार six rows को complete कर लिया है इसके बार मैं repeated row number एक बना रहे हूँ repeated row number एक में और static row number एक में इतना ही फार्ट है repeated row number एक में हम यहाँ पर एक फंदा बढ़ाएंगे और जो हमने first row number एक बनाई थी उसमें हमने ना इतर फंदा बढ़ाया था और ना ही इतर फंदा बढ़ाया है यह मेरे डिसाइन की repeated row number एक है एक फंदा सीथा, एक उल्टा, एक सीथा, एक उल्टा, एक सीथा फंदा बनाने के साथ एक जाली डालेंगे मारकर अपनी स्लाइपर लेंगे और चार फंदे हम सीथे बनाएंगे एक, दो, टी, चार, फंदा अपनी स्लाइपर लेकर एक हम फंदे को बढ़ालेंगे और अपने डि mainten को देखते हुए सीथा उल्टा, सीथा, उल्टा, सीथा एक सीथा, एक उल्टा, फिर से एक सीथा, एक उल्टा, और एक सीथा सीथी साइड से रिपीटिट रो नमबर एक बना लिए है रोंग साइड रिपीटिट रो नमबर दो पहला फंदा बिना बुने उल्टा उतार कर एक उल्टा, एक सीथा एक उल्टा, एक सीथा, एक उल्टा, एक सीथा, सीथा फंदा बनाने के साथ धागा अपनी ओर करके यहाँ पर चार फंदे हम उल्टे बनाएंगे, एक, दो, ती, चार, चार फंदे उल्टे, मारकर अपनी स्लाइपर लेकर डिजाइन को देखते हुए सीथा, उल्टा, सीथा, सीथा, उल्टा, सीथा, उल्टा, सीथा, उल्टा, रिपीटिट रो नमबर दो कम्प्रीट कर ली है, रिपीटिट रो नमबर तीन बना रहे हैं, पहला पंदा सीथा, उल्टा, सीथा, उटा, S, उटा बनाने के साथ एक फंदे को बढ़ा लेंगे Marker अपनी Slipes लेंगे चार फंदे सीथे एक, तू, तीन, चार Marker अपनी Slipes लेंगे और एक फंदे को हमने यह बढ़ा लिया और हम डिजाइन देखेंगे सीथा उल्टा एक उल्टा एक सीथा एक उल्टा एक सीथा एक उल्टा एक सीथा बनाने के साथ repeated row रोह नमबर तीन कम्पीट कर ली और रॉंग साइड रिपेट इड्रोह नमबर चार एक उल्टा एक सीधा is symbols ऑग्म है एक सीधा एक उल्टा सीधा सुन oton हम पंदा बनाने के बाद रोह नमबर चार में हम को एक एक चाली डाना है एक उल्टा, एक चाली, एक उल्टा, एक उल्टा, एक उल्टा, एक उल्टा और एक उल्टा फंदा बनाने के साथ अपने डिसाइन को देखते हुए सीथा, उल्टा, सीथा, उल्टा, एक उल्टा, सीथा, उल्टा, सीथा बस border बनाते हुए, repeated row number 4 हम complete करेंगे, repeated row number 4 complete कर ली है, repeated row number 5 बना रहे है, एक फंदा सीथा, border बनाना है, एक उल्टा, एक सीथा, एक सीथा, एक उल्टा, एक सीथा, बनाने के साथ एक जाले डालेंगे, मारकर अपनी स्नाइपर ले लेंगे, और पहले ये जो हमने जाली डाली थी, इसको निकाल देंगे, फंदो को हम उल्टा उतारेंगे, जाली गिराते जले जाएंगे, फंदे उल्टे उल्टे बनाते हुए, अपनी स्लाइपर लेते चले जाएगे, और इससे भी हम अपनी स्लाइपर लेकर परापर कर लेंगे. चारो फंदे इस तरीके से अपने उल्टे हाथ की स्लाइपर लेकर यहां से तीसरे फंदे को सीधा बनाएंगे और सीधा बनाने के साथ इन दो फंदों के उपर से हम इसको घिरा देंगे यहां से फिर तीसरे फंदे को ही हम बनाएंगे तिस्रे फंदे को बनाने के साथ इन दोनों फंदों को के उपर से इस फंदे को हम गिरा देंगे तो हमारा डिजाइन बनकर complete हो जाएगा repeated row number 5 बनाने के बाद repeated row number 6 बिल्कुल सेम है और इसी तरह सी बनाती हुई हम यहाँ पर अपने design को 7 बहर पूरा बनाएके एक एक, दो, ती, चा, पांग, छे, साथ पहले हम साथ बार अपने डिजाइन को बना ले फिर हम इसके उपर अपने बैक के तले को बनाना स्टार्ट करेंगे यहाँ पर हमको साथ बार अपने डिजाइन को बनाना है दो बार मैंने पूरा कम्प्लीट केर लिया है पांच बार मैं और बनाँगी फिर इसके उपर में आखे सामने बनाँगी इसी तरह से बनाते हुए यहाँ पर मैंने अपने डिजाइन को 7 बार कम्प्रीट कर लिया है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 बार बनाने की बार मैंने यहाँ पर 2 मारकर लगानी है टोटल डिसाइन हमने साथ बार बनाया है एक बार डिसाइन बनानी में हमारे छे फंदे बढ़ते हैं तो साथ बार डिसाइन बनानी में 42 फंदे बढ़ गए हैं दस फंदे हमने शुरुवात में डाले थे इधर से फंदा बढ़ाया था, इसलिए दो फंदे कम बढ़े हैं, वो दो फंदे हमने यहाँ पर माइनस कर दिये, टोटल फंदे हो गई 50, इसके पात मैंने जो दो मार्कर लगाये हैं, दो मार्कर लगा रखे हैं, 21 फंदे इधर से हैं, 21 फंदों के पान मार्कर है, सेंटर मे 8 फंदे हैं फिर मारकर है और शुरुआत में 21 फंदे हैं इसके उपर अब हम कैसे बनाएंगे फर्स्ट रो पहले हम पहले की तरह बनाते हुए एक फंदा सीथा एक उल्टा फिर से एक फंदा सीथा एक उल्टा एक फंदा सीथा और एक फंदा उल्टा बनाते हुए हैले हम अपने यहां की 21 फंदों को इसी तरीके से बनाएंगे और एक बार बनाने के बाद मैं एक बार आपके सामने काउंट करतूंगे यह देखिए एक दो तीन चाहर पांच छे साथ आठ नो दस दस का डबल पीस और एक इकिस इकिस फंदे सीधे बनाने के बाद इन आठ फंदों को तो चाहर छे और आठ इस पर हमको को बिल्कुल भी कुछ नहीं करना बस सीधी साइड से सीधे बना लेंगे और उट्टी साइड से हम उटे बनाएंगे मार्कर को अपनी सलाई पर लेंगे और हर बार शुरुवात के दो फंदों का इकठा एक फंदा बना लेंगे दोनों फंदों को सीधा बिना बुने उतार लेंगे और इस तरह से सलाई लेते हुए दो फंदों का इकठा एक फंदा बना लेंगे स्लाई को पलट लेंगे, रॉंग साइड आगे, रॉंग साइड से पहला फंधा बिना पुने उतारेंगे, मारकर अपनी स्लाई पर लेंगे, सेंटर के 8 फंधे हमको उल्टे बनाने हैं, सेंटर के 8 फंधों पर अब हमें कोई डिजाइन नहीं बनाना है, मारकर अपनी स्लाइप पर लेकर इन दो फंदों का शुर्वात के दो फंदों का एकठा एक फंदा हम उन्टा बना लेंगे पहला फंदा बिना बुने सीधा उतारेंगे मारकर अपनी स्लाइप पर ले लेंगे आठ फंदे सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ मारकर अपनी स्लाइप पर लिया और इन दो फंदों का इकठा एक फंदा पहले दोनों फंदे बिना बुने सीधे उतार कर इस तरहां से स्लाइप लाते हुए दो फंदों का इकठा एक फंदा बना लेंगे रॉंग साइट पहला फंदा बिना बुने उतार लेंगे मारकर स्लाइप पर लेकर आठ फंदे उते 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 मार कर अपनी स्लाइप पर ले लेंगे और शुरुवात के दो फंदों का इकठा एक फंदा हम बना लेंगे बस इसी तरहां से बनाते हुए हमको अपनी जुराब को आगे बनाना है और तब तक बनाना है जब तक आखिर के दो फंदे नहीं रह जाते हैं दो फंदे रहने तक हम सारे फंदों को बन करेंगे और इसी तरहां से बनाते हुए हम अपने बूट के इस नीचे वाले तले को बना कर कम्प्लेट करेंगे इसी तरहां से बन करते हुए दोनों साइट के दो फंदे रहने तक मैंने अपने सारे फंदों को बंद कर लिया है अब हम इन दो फंदों को कैसे बंद करेंगे पहले हम आठ फंदे सीधे बना लेंगे आठ फंदे सीधे बनाने के बाद मार्कर को निकाल देंगे इस फंदे को अपनी स्लाइप पर लेकर इन दोनों फंदों का एकठा एक फंदा बना लेकर। और इस फंदे को इसके उपर हम पलट देंगे। रंग साइड आजाएंगे। रंग साइड से बना रहे हैं। बनाने का तरीका बिल्कुल सेम है, पहला फंदा बिना बुने उल्टा उतार कर आगे वाले आठ फंदे हम उल्टे बना लेंगे और इस साइड के मार्कुर को भी हम निकार देंगे, और यहां पर हम तीनों फंदों का इकठा एक फंदा बना लेंगे अब मेरे पास सिलाई पर टोटल फंदे दस रह गए हैं, तो चार, छे, आठ और दस, दस फंदों से ही हमने अपना बनाना स्टार्ट किया था, और यहां पर हम अपने धाके को काट देंगे धाके को हमने काट दिया है, अब हम यहां से, यहां से हमने बिल्कुल स्टार्ट किया था, इस साइड से, यहां से हमने बनाना स्टार्ट किया था, यहां से हम अपने फंदों को एक-एक करके उठाएंगे, और फंदे हम बिल्कुल किनारे से उठाना स्टार्ट करेंगे, ज उतना ही हमारा बोट जादा सुन्दर बन कराएगा और यह जो हमारी ही वली चेन है ना इससे बिलकुल पहले पहले धाके से हमको एक सुन्दे को उठाना है आगे वाली चेन के पहले धाके से हम एक फंदे को उठा लेंगे फिर से आगे वाली चेन के पहले धाके से एक फंदे को हम उठा लेंगे और इसी तरह से उठाते हुए हैले हम एक साइट के सारे फंदों को उठा लेते हैं यहां पर हमने अपने सारे फंदों को उठा लिया है फंदे हमारे 21 उठकर आए हैं टोटल रो हमारी ब्यालिस थी ब्यालिस सी फंदे उठेंगे 21 फंदे इधर से उठेंगे और 21 फंदे हमारे इस साइट से उठेंगे इसके उपर पहले तो मैं यहां के पांच फंदों को सीधा बनाओगी एक, दो, तीन, शाहर और पांच और इसके पाद में यहां से अपनी एक सलाई को और लगा लूँगी क्योंकि यह या तो आप जो गोल सलाई होती हैं या तो आप उस पर बनाए या फिर आप तीन सलाई या चार सलाई से यहां पर सौक्स को बनाएं तभी हमारी सौक्स जो है वो बनकर त्यार होगी और अप मैं यहां से अपने फंदों को उठाना शुरू करूंगी फंदे में को इस साइड से भी 21 ही उठाने हैं बिल्कु जो पहली चेंड है उसी की पहली पहले धाके से फंदों को उठाएंगे और इसी तरह से उठाते हुए पहले मैं इस साइड के 21 फंदों को उठा लूं और एक फंदा हमें बिल्कु लास्ट से उठाना है बिल्कु लास्ट से तो पहले मैं इस साइड के 21 फंदों को उठा ले तो फिर हम इसके उपर बनाएंगे यहां पर हमने अपने 21 फंदों को उठा लिया है 21 फंदे इधर 21 और 10 फंदे बीच के 52 स्टीचेश इस वक्त हमारे पास है श्लाइपर यहां पर मैंने अपने 21 फंदों को उठा लिया है अब हम रॉंग साइड से अपनी बूट की इस चीज को बना रहे हैं यह सारी चीज सामवारी कंबाइन बनेगी और इसी के साथ हम यहां पर किनारे पर अपने बॉर्डर को भी डालेंगे बॉर्डर को या इस डिजाइन को डालेंगे यह स्टार्टिंग का बॉर्डर हमारा पाँच फंदों का है यहां पर हमने इस साइड के भी अपने 21 फंदों को उठा लिया है अब हम रॉंग साइड से बनाएंगे पहला फंदा विना बने उल्टा और यहां पर हम पाँच फंदे सीदे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार और पाँच इसी के साथ ही यहां पर हम अपने बूट की इस चीज को बना रहे है इस अपने डिजाइन को बना रहे है और ये वाली जो चीज़ है ने तल्ले की ये सारी की सारी इकठी बना रहे हैं और इकठी ही बने थी पाँच फंदे सीथे एक फंदा यहाँ पर चार फंदे उल्टे एक दो तीन शार एक फंदा सीथा बनाने के साथ ही इस सारी रो को हमें उल्टे उल्टे बना कर कंप्लीट करना है एक फंदा बिना बुने उतार लिया पाँच फंदे सीथे चार फंदे उल्टे एक फंदा सीथा दो, चार, छे, आठ, तस और एक ग्यारा फंदों का राउंड साइट से हमारा डिजाइन बनेगा और इसी तरह से उल्टा उल्टा बनाते हुए पहले हम इस सलाई के सारे उल्टे फंदों को बना लेंगे फिर हम यहाँ पर अपनी सलाई को चेंज कर लेंगे यहाँ से जब हम स्टार्ट करेंगे तो अपने धागे को अच्छे से खींचते हुए स्टार्ट करेंगे पूरा जोर से खींचते हुए स्टार्ट करेंगे और उल्टा उल्टा बनाते हुए कम्प्लीट करेंगे और इस साइड के 11 फंदे रहने तक दो, 4, 6, 8, 10 और 11 फंदे रहने तक पहले हम सारे फंदों को उल्टा उल्टा बना कर कम्प्लीट कर लेते हैं यहाँ पर हमने इथर से 11 फंदे छोड़ने तक सारे फंदे उल्टे बना लिये हैं 2, 4, 6, 8, 10 और 11 एक फंदा सी था चार फंदे उल्टे एक, दो, तीन, चार और बाकी के यहाँ पर हमारे कितने 2, 4, 6 फंदे सी थे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, हमारा जो हम ये वहला डिजाइन बना रहे हैं 6 रोज का डिजाइन है जिसमें से मैंने यहाँ पर 2 रोज बनानी है एक रो में हमने फंदे बढ़ाए थे और रॉंग साइट से एक रो हमने कम्प्लीट कर ली है और अब ये मेरे डिजाइन की रो नमबर 3 है पहला फंदा बिना बुने सीधा उतार लेंगे और 4 फंदे सी थे एक, दो, तीन, चार, ये हमारे बॉर्डर के 5 फंदे, एक फंदा उल्टा चार फंदे सी थे एक, दो, तीन, चार, और एक फंदा उल्टा बनाने के साथ हमने एक साइट के अपनी डिजाइन को कम्प्लीट कर लिया ये सारे फंदे सी थे बनाएंगे और इस साइट के 11 फंदे रहने तक हम पहले इस रो को कम्प्लीट करेंगे और दूसरी साइट के 11 फंदे हम आपके सामने बनाएंगे यहाँ पर हमने ये सी थी रो कम्प्लीट कर लिया है और इस तरफ के 11 फंदे रह गये हैं एक फंदा उल्टा, चार फंदे सी थे, एक, दो, तीन, चार, एक फंदा उल्टा, और यहां के पाँच फंदे सी थे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, सेथी साइट से रू नमबर तीन कम्प्लीट कर ली है, रॉंग साइट से रू नमबर चार बना रही हूं, और जब हम रू नमबर चार बनाएंगे, तो जो हमारा यह वाला, यह जो डिजाइनर ने यह वाला, यह स्टार्ट हो जाएगा, यह रॉंग साइट से स्टार्ट होता है, चार फंदे सीथे, एक, दो, तीन, चार, एक फंदा उल्टा, सुरी, पाच फंदे सीथे बनाने थे, चार नहीं, चार फंदे सीथे और ये एक फंदा हमारा डिजाइन का यहाँ पर चार फंदों में हमें बल डालना है, अपना एक जाली डालनी है, एक फंदा उल्टा, एक जाली, एक उल्टा, एक जाली और एक उल्टा फंदा बना लिया, और एक फंदा सीथा बना लिया यहाँ पर हमने अपने चार सेंटर के डिसाइन को कम्प्रीट कर लिया है और उल्टा उल्टा बनाते हुए इस तरफ के ग्यारा फंदे रहने तक यहाँ तक हम पहले इस रो को कम्प्रीट करेंगे फिर हम इसके उपर बनाएंगे यहाँ पर उल्टा उल्टा बनाते हुए यह रो मैंने कम्प्रीट कर ली है अब इस साइट के ग्यारा फंदे कैसे बनाएंगे एक फंदा सीथा बनाने के बाद एक फंदा उल्टा एक जाली एक फंदा उल्टा एक जाली एक फंदा उल्टा एक जाली और एक फंदा उल्टा और ये एक फंदा सीधा, ये हमारा छे फंदों का डिजाइन कम्प्लीट हो गया, और इसके बाद हम पाँच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, तो, तीन, चार, और पाँच, अब हम इस साइट से बना रहे हैं, रोन नमबर पाँच, पहला फंदा उर्टा बनाकर, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, एक फंदा उर्टा बनाने के बाद इन चीजों हमने चार बल डाले थे, इन्ने उतार लेंगे, दो और तीन बल डालने के बाद चारो फंदों को एकठा खेंच लेंगे बड़ापर कर लेंगे और इस साइड से तीसरे फंदे को हम पहले सीधा बना लेंगे और दोनों फंदों के उपर से इसको पलट देंगे यहां से फिर से तीसरे फंदे को हम एक सीधा बना लेंगे और इन दो फंदों के उपर इसको हम पलट देंगे दो फंदे सीधे बना लिए और एक फंदा उर्टा बनाने के साथ starting का border भी complete कर लिया सीधा सीधा बनाते हुए complete कर लिया और 11 फंद हम कैसे बनाएंगे एक फंदा उल्टा और ये जो हमने तीन बल डाले थे ना इन्हें हम उतार लेंगे स्लाइस से और इन चार फंदों को पहले खेंच के बराबर कर लेंगे और अपने उल्टे हाथ की स्लाइप पर ले लेंगे फिर पहले की तारा तीसरे फंदे को हम इस तरीके से बुन कर दोनों फंदों से उतार देंगे फिर से एक फंदे को इस तरीके से खिंचेंगे बना लेंगे और दोनों फंदों के उपर से इसको हम उतार देंगे और इन दोनों फंदों को हम सीधा बना लेंगे एक फंदा उल्टा बनाने के बाद बाकी के सारे फंदे हमें सीधे बनाने है और इसी के साथ हमने अपने डिजाइन की रो नमबर 5 कम्प्रिट कर दी है अब हम रो नमबर दो बना रहे हैं स्वारी रो नमबर चे बना रहे हैं रो नमबर चे, रो नमबर दो पिल्कुल सेम है एक फंदा बिना बुने उल्टा उतार लिया और पाँच फंदे सी थे एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच फंदे सीथे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, और एक फंदा सीथा बनाने के साथ सारी रो हम उल्टी उल्टी बनाकर कम्प्रीट करेंगे, आखिर के ग्यारा फंदे हम आपके सामने बनाएंगे उल्टा, उल्टा बनाते हमने हमने ये रो कम्प्रीट कर ली, आखिर के ग्यारा फंदे, एक फंदा सीथा, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, और एक फंदा सीथा एक फंदा सीथा, और यहाँपर पाँच फंदे भी हमें सीथे बनाने हैं, चे फंदे सीथे, एक, दो, तीन, चार, पांच टोटल फंदे 6 सीधे बनाने है और इसी के साथ हमने अपने एक बार के डिजाइन की 6 रोस को कम्प्लीट कर लिया है और इसी डिजाइन को हम लगातार कितनी बार बनाएंगे एक, दो, तेन, चार, पाँच बार बनाएंगे और रो नमबर एक और दो फिर से बना लेंगे तो हमारे बूट बनकर बिल्कुल कम्प्लीट हो जाएगा तो पहले हम इतना बूट कम्प्लीट कर लेते हैं फिर हम इसके उपर बनाएंगे यहाँ पर मैंने अपने डिजाइन को 5 बार बना लिया है और उसके उपर दो रो और बना ली है जार पाँच और यह दो रो और बनाएं और इसी के साथ ही मैंने सेंटर में एक मार्कर लगा लिया है अब हम अपने डिजाइन को बिल्कुल पहले के तरह ही बनाते हुए अपने मार्कर तक बनाएंगे सीथे फंदे को सीथा उल्टे फंदे को उल्टा बनाते हुए पहले हम मार्कर तक बना ले फिर हम इसे की आगे बनाएंगे इस तरीके से अब हम इसको आपस में जोड़ेंगे तो हमारे बूर्ट बनकर त्यार हो जएगा और ये चीज़ बनकर आज़ेगे जोड़ने का तरीका बिल्कुल सीम है बिल्कुल सिंपल है पहले हम दो फंदो को इस तरीके से बुल लेंगे अगली बार फिर से इसी तरीके से दो फंदो को बुलेंगे और पीछे वाले फंदे को हम इसके उपर पलट देंगे फिर से आगे वाले दो फंदे हम उतार लेंगे एक फंदा उतारेंगे एक फंदा बुल लेंगे और पीछे वाले दोनों फंदो को हम इसके उपर पलट देंगे बस इसी तरीके से बनाते हुए हम ये सारे फंदों को बंद करेंगे एक के करके सारे फंदों को बंद कर दिया है धागा काट दिया है और इसी आखरी फंदे को हम खींच के बंद कर देंगे और सुई में धाका डालके हमारे पास जितने यहां पर फंदे हैना सब को पहले अंदर कर देंगे तो हमारा बोट बनकर त्यार हो जाएगा यहां पर हमारा बोट बनकर बिलकोल त्यार हो गया है आपको मेरा समझाने का तरीका कैसा लगा फ्लीज मुझे कमेंट फॉक्स में जरूर लिखे जल्दी ही मिलेंगे एक और वीडियो के साथ तब तक के लिए देखते रहें गुट्टी की पोठली नमस्कार धन्यवाद